Hello everyone, welcome to my channel. और आज हम डिस्कस करेंगे instrumentation and application of UV visible spectroscopy, जिसे electronic spectroscopy भी कहते हैं। तो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे कहना चाहता हूं कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे इस चैप्टर से रिलेटेड दूसरी वीडियोस भी आपको आसानी से मिल सकें। ओके, तो यहाँ हम आज देखेंगे instrumentation and application of UV visible spectroscopy. यहाँ देखिए एक सेटअप बना हुआ है। ये सेटअप एक्चुअली में स्पेक्ट्रोफोटोमीटर है और स्पेक्ट्रोफोटोमीटर में सारी चीज़ें यहाँ पे दिख रही हैं। अब ये थोड़ा सा स्पेशलाइज हो गया है क्योंकि हमने UV visible light यहाँ पर यूज़ की है, इसलिए इस स्पेक्ट्रोफोटोमीटर को UV visible spectrophotometer बोलते हैं। तो देखते हैं इसमें, इस सेटअप में एक लाइट सोर्स होता है। उस लाइट सोर्स में हमने क्या लिया था, UV visible light source लिया है। UV visible जो होती है एक्चुअली डिफरेंट वेवलेंथ की लाइट्स होती हैं, जिसमें 200 से 800 nm wavelength की लाइट्स आती हैं। स्पेसिफिकली अगर बोलें तो 200 से 400 nm wavelength की लाइट को UV light बोलते हैं, जबकि 400 to 800 nm wavelength की लाइट को विजिबल लाइट बोलते हैं। तो यहाँ पर दोनों हमारे पास हैं UV visible. अब आगे देखते हैं तो ये मोनोक्रोमेटर है। मोनोक्रोमेटर एक्चुअली दो स्लिट 1 and 2, दो स्लिट और एक प्रिज्म से मिलकर बनता है। और यहाँ पर सोर्स से जो लाइट निकलती है, रेडिएशन निकलती है, तो पहले स्लिट, फर्स्ट स्लिट का रोल होता है कि इस लाइट को पैरेलली प्रिज्म पर फॉल कराए। ठीक है, प्रिज्म पर लाइट आने के बाद प्रिज्म क्या करता है, इस लाइट को डिफरेंट वेवलेंथ की लाइट्स में बाइफर्केट कर देता है। और जो सेकंड स्लिट है वो एक स्पेसिफिक वेवलेंथ की लाइट को ही अंदर पास होने देता है। अब एक खास वेवलेंथ की लाइट अंदर पास होती है और जैसे ही अंदर जाती है, यहाँ पर वो लाइट दो इक्वल इंटेंसिटी की लाइट में कन्वर्ट हो जाती है। इक्वल इंटेंसिटी की लाइट में कन्वर्ट हो रही है। देखिए I0, यहाँ भी I0। अभी जो पहली लाइट है इसको हम एक रेफरेंस सेल में भेजते हैं। रेफरेंस सेल एक्चुअली में एक क्यूबेट होता है जो क्वार्ट्ज या कांच का बना होता है, उसमें कोई सैंपल रख सकते हैं। तो एक रेफरेंस सेल है जिसमें कोई सैंपल नहीं है, ये ब्लैंक है या फिर इसमें बफर सोल्यूशन डला हुआ है, उसमें पास करते हैं। एक्चुअली यहाँ पे कोई सैंपल नहीं है तो यहाँ पे लाइट कोई एब्जॉर्ब नहीं होगी। तो जिस इंटेंसिटी की लाइट हम यहाँ से पास करते हैं उसी इंटेंसिटी की लाइट यहाँ पे ट्रांसमिट हो रही है।
I0 and I0। और इस लाइट को फोटो सेल रिसीव करता है, डिटेक्टर उसको डिटेक्ट करता है और डिटेक्ट करने के बाद वो उसको रिकॉर्डर को भेज देता है। रिकॉर्डर उसको स्पेक्ट्रम के फॉर्म में यहाँ पे रिकॉर्ड कर लेता है। ओके, अब ये दूसरी जो लाइट हमने सेम इक्वल इंटेंसिटी की दूसरी लाइट ली थी I0, उसको एक दूसरे सैंपल सेल में पास करते हैं। इस सैंपल सेल में एक्चुअली हमारा सैंपल रखा हुआ है जिसे हमें स्टडी करना है। और सैंपल में हमने यहाँ पे प्रोटीन लिया हुआ है, तो प्रोटीन यहाँ पे रखा हुआ है। प्रोटीन इस इंटेंसिटी की लाइट को यहाँ पे इसमें से कुछ लाइट को, कुछ वेवलेंथ की लाइट को एब्जॉर्ब करता है और एब्जॉर्ब करने के बाद जो बची हुई लाइट्स हैं उसको ट्रांसमिट करता है। तो निश्चित रूप से जिस इंटेंसिटी की लाइट हमने ली थी उससे कम इंटेंसिटी की लाइट यहाँ पे ट्रांसमिट हो रही है। देखिए I0 से ये I1 हो गया, यानी कुछ न कुछ लाइट यहाँ पे एब्जॉर्ब हुई है। ठीक है, अब ये जो प्रोटीन होता है, प्रोटीन एक्चुअली अमीनो एसिड से मिलकर बना होता है। इसमें बहुत सारी एरोमेटिक रिंग्स होती हैं, डबल बॉन्ड्स होते हैं। उसमें जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो इलेक्ट्रॉन्स इस जो लाइट यहाँ पे आती है उस लाइट, वो लाइट एक्चुअली में एनर्जी या फोटॉन्स के फॉर्म में होती है। तो वो प्रोटॉन्स, वो इलेक्ट्रॉन्स प्रोटीन के जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो उस लाइट की एनर्जी को, फोटॉन को एब्जॉर्ब करते हैं और एब्जॉर्ब करने के बाद एक्साइटेड हो जाते हैं और लोअर एनर्जी से हायर एनर्जी में ट्रांजिट हो जाते हैं। यानी यहाँ पे इलेक्ट्रॉन का ट्रांजिशन होता है। इसी वजह से इसको electronic spectroscopy भी बोलते हैं। अब यहाँ पे कम इंटेंसिटी की लाइट ट्रांसमिट हो रही है जिसको फोटोसेल रिसीव करता है, एम्पलीफायर उसको एम्पलीफाई करता है, डिटेक्टर उसको डिटेक्ट करता है, then उसको रिकॉर्डर को भेजता है, रिकॉर्डर उसको ग्राफ के फॉर्म में यहाँ पे रिकॉर्ड कर लेता है। क्लियर होता है? ओके, अब यहाँ पर एक चीज़ और समझ लेते हैं। ये जो सैंपल सेल है उसकी यहाँ पे लेंथ बहुत मायने रखती है, जिसको बोलते हैं पाथ लेंथ, इसको एल से डिनोट किया है। दूसरा जो हमने यहाँ पे सैंपल लिया है प्रोटीन, उसका कंसंट्रेशन जिसको हमने सी से डिनोट किया है। तो यहाँ पर दो साइंटिस्ट हैं, लैम्बर्ट्स और वियर, जिन्होंने एक ला दिया था। उनका ला था कि A is directly proportional to CL। A means absorbance, यहाँ पे जो लाइट एब्जॉर्ब हो रही है, एब्जॉर्बेंस किसके प्रोपोर्शनल है डायरेक्टली? सी, यानी कंसंट्रेशन ऑफ मटेरियल या सैंपल। और दूसरा L, path length of sample cell, यानी लैम्बर्ट्स बोलते हैं कि एब्जॉर्बेंस इस पाथ लेंथ पर डिपेंड करता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। यदि पाथ लेंथ ज़्यादा है तो एब्जॉर्बेंस ज़्यादा होगी, जबकि बियर बोलते हैं अगर सैंपल का कंसंट्रेशन ज़्यादा है तो एब्जॉर्बेंस ज़्यादा होगी। ठीक है, ये रूल हमने देख लिया, लैम्बर्ट्स बियर लॉ इसको बोलते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर जो स्पेक्ट्रम हमें मिला है, जो ग्राफ मिला है रिकॉर्डर में, उसका इंटरप्रिटेशन करते हैं। और इंटरप्रिटेशन करने के बाद जो कंपाउंड है हमने लिया है, जो सैंपल हमने लिया है, उस सैंपल के बारे में बहुत सारी जानकारी हम प्राप्त कर सकते हैं थ्रू ग्राफ।
तो आइए देखते हैं, हमारे पास कुछ ग्राफ्स हैं, उस ग्राफ्स का इंटरप्रिटेशन करते हैं, उसको स्टडी करते हैं। स्टडी करने के बाद सैंपल के बारे में हम बहुत सारी जानकारी आसानी से बता सकते हैं। तो पहला ग्राफ देखिए यहाँ पर हमारे पास है, यहाँ पे एक्स एक्सिस में कंसंट्रेशन लिया हुआ है और वाई एक्सिस में ट्रांसमिटेंस है। अभी हमने देखा कि रेफरेंस सेल या सैंपल सेल से जो लाइट पास होती है उसको ट्रांसमिटेड लाइट बोलते हैं या ट्रांसमिटेंस लाइट बोलते हैं। उस लाइट को और कंसंट्रेशन के बीच अगर हमने ग्राफ प्लाट किया तो इस तरह का हमारे पास उस ग्राफ आता है। यहाँ देखिए क्लियर होता है कि अगर कंसंट्रेशन बढ़ रहा है तो ट्रांसमिटेंस एक्सपोनेंशियली डिक्रीज हो रहा है। It means अभी हम लैम्बर्ट्स बियर लॉ को देखें तो उन्होंने कहा था कि अगर कंसंट्रेशन बढ़ता है, अगर कंसंट्रेशन बढ़ रहा है तो एब्जॉर्बेंस भी बढ़ेगा। यहाँ कंसंट्रेशन बढ़ रहा है तो एब्जॉर्बेंस यहाँ पे बढ़ेगा, एब्जॉर्बेंस बढ़ेगा तो ट्रांसमिटेंस क्या होगा, कम होगा, डिक्रीज होगा। क्लियर होता है। तो देखिए यहाँ पे कंसंट्रेशन बढ़ रहा है तो ट्रांसमिटेंस एक्सपोनेंशियली डिक्रीज हो रहा है। क्लियर होता है। चलिए अब दूसरा ग्राफ देखते हैं, जो ग्राफ एक्चुअली में ट्रांसमिटेंस को ही हमने एब्जॉर्बेंस में कन्वर्ट कर लिया है थ्रू लॉग 1/t। ये जो t है वो ट्रांसमिटेंस होता है। इस फार्मूले के थ्रू इस ट्रांसमिटेंस को हम एब्जॉर्बेंस में कन्वर्ट कर लेते हैं और दूसरा ग्राफ प्लाट करते हैं एब्जॉर्बेंस और कंसंट्रेशन के बीच में। इससे हमें यहाँ पे देखिए एक स्ट्रेट लाइन मिलती है जो इजी टू इंटरप्रिटेट है, इसको आसानी से हम इंटरप्रिटेशन इसका कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए कंसंट्रेशन बढ़ रहा है तो एब्जॉर्बेंस भी बढ़ रहा है। It means हम यहाँ पे ये जज कर सकते हैं, ये निकाल सकते हैं कि एब्जॉर्बेंस अगर बढ़ रहा है तो उसका कंसंट्रेशन से क्या रिलेशन है। कंसंट्रेशन को हम क्या एब्जॉर्बेंस के थ्रू फाइंड आउट कर सकते हैं? यस। अगर एब्जॉर्बेंस बढ़ रहा है तो कंसंट्रेशन बढ़ रहा है, अगर एब्जॉर्बेंस कम हो रहा है तो कंसंट्रेशन कम हो रहा है। इस तरह से हम जो कंपाउंड हमने लिया हुआ है, जो सैंपल लिया हुआ है, सैंपल के एब्जॉर्बेंस के थ्रू सैंपल के कंसंट्रेशन को हम फाइंड आउट कर सकते हैं। अगर हम सैंपल के कंसंट्रेशन को फाइंड आउट कर सकते हैं, it means sample की क्वांटिटी को हम फाइंड आउट कर सकते हैं, और इसलिए इस ग्राफ के थ्रू हम इस सैंपल की या इस कंपाउंड की क्वांटिटेटिव एनालिसिस कर पाते हैं। ओके, क्लियर होता है। चलिए अब एक और ग्राफ है हमारे पास जो एब्जॉर्बेंस और वेवलेंथ के बीच में है। ये जो लाइट एब्जॉर्ब होती है एक्चुअली में वेवलेंथ की खास खास वेवलेंथ की लाइट को ही एब्जॉर्ब करते हैं। तो उस वेवलेंथ और एब्जॉर्बेंस के बीच अगर ग्राफ प्लाट करते हैं तो कुछ इस तरह का ग्राफ मिलता है। यहाँ पर देखिए एब्जॉर्बेंस बढ़ा और ये वेवलेंथ इस तरह आके डिक्रीज हो रही है, ये वेवलेंथ नीचे जा रही है, बढ़ रही है। वेवलेंथ को हम लेमडा मैक्स से भी डिनोट करते हैं। अब यहाँ पर हम हमारे पास कुछ स्टैंडर्ड स्पेक्ट्रा होते हैं जो प्योर मॉलिक्यूल के, प्योर कंपाउंड के होते हैं और वो एक खास वेवलेंथ पे मैक्सिमम एब्जॉर्बेंस शो करते हैं। जैसे हमने प्रोटीन लिया है तो प्रोटीन जो ओरिजिनल या प्योर प्रोटीन होता है वो 280 nm wavelength पर मैक्सिमम एब्जॉर्बेंस शो करता है। तो अगर हमारा कंपाउंड जो हमने यहाँ पे लिया है अगर वो प्योर है तो निश्चित रूप से वो 280 nm पर ही मैक्सिमम एब्जॉर्बेंस शो करेगा। तो अगर ऐसा करता है 280 nm पर प्रोटीन मैक्सिमम एब्जॉर्प्शन या लेमडा मैक्स शो करता है, it means हमारा जो प्रोटीन है वो प्योर है, और प्योर है तो हम बता सकते हैं कि वो उसकी क्वालिटी कैसी है। इफ़ अगर प्रोटीन हमारा इम्प्योर है तो 280 nm पर वो लेमडा मैक्स नहीं देगा, वो 280 nm से कम दे सकता है या ज़्यादा दे सकता है। इसकी बेसिस पे हम इस ग्राफ के थ्रू इसको इंटरप्रेट करके हम बता सकते हैं कि हमारा जो कंपाउंड है, जो सैंपल है, उसकी क्वालिटी क्या है, वो प्योर है कि इम्प्योर है, इसकी सारी जानकारी हम इस ग्राफ के थ्रू बता सकते हैं। तो इस तरह हम इस कंपाउंड या सैंपल की क्वालिटेटिव एनालिसिस कर पाते हैं। क्लियर होता है? आइए अब बात करते हैं application of UV visible spectroscopy या फिर electronic spectroscopy. इस spectroscopy के क्या क्या एप्लीकेशंस हैं, इससे हम क्या क्या जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, तो हम यहाँ पे देखते हैं पहला, identification of an unknown compound. कोई भी अननोन कंपाउंड जिसके बारे में हमें कोई जानकारी नहीं है, उस कंपाउंड को हम इस UV visible spectroscopy में रख कर उसका टेस्टिंग करते हैं और हम बता पाते हैं कि वो कंपाउंड कौन सा है। कैसे? By comparing spectrum of unknown compound with known spectra. हमारे पास जो स्टैंडर्ड नोन स्पेक्ट्रा पहले से अवेलेबल होते हैं तो वो हमारे पास रखे होते हैं, और जो अननोन कंपाउंड हमने लिया है उसको पूरा एनालिसिस करने के बाद उससे जो स्पेक्ट्रा मिलता है उस स्पेक्ट्रा को इस नोन स्पेक्ट्रा से मैच कराते हैं या कंपेयर करते हैं और उसके बाद हम कुछ बता पाते हैं। If both spectra coincide, अगर दोनों स्पेक्ट्रा कोइंसाइड करते हैं, एक जैसे दिखते हैं, आइडेंटिकल दिखते हैं, तो हम कह सकते हैं कि वो कंपाउंड, दोनों कंपाउंड आइडेंटिकल हैं, यानी दोनों कंपाउंड एक ही हैं। जैसे अभी हमने प्रोटीन का केस लिया था, प्रोटीन 280 nm पर मैक्सिमम एब्जॉर्बेंस शो करता है। तो अगर प्रोटीन हमें पता नहीं है, सैंपल जो लिया हुआ है और प्रोटीन का हमारे पास जो स्टैंडर्ड स्पेक्ट्रा है वो 280 nm दिखा रहा है, और दूसरा जो कंपाउंड हमने टेस्ट में लिया हुआ है प्रोटीन का वो भी 280 दिखा रहा है, it means दोनों आइडेंटिकल हैं, दोनों एक जैसे हैं। If do not coincide, अगर कोइंसाइड नहीं करते हैं तो हम आसानी से बता सकते हैं कि unknown compound is different from the known compound. Known spectra से वो उसका स्पेक्ट्रा अलग होगा, तो हम बता सकते हैं वो कोई दूसरा कंपाउंड है। क्लियर? दूसरा देखते हैं डिटेक्शन ऑफ फंक्शन ग्रुप्स।
इस टेक्निक के थ्रू, UV visible spectroscopy के थ्रू हम आसानी से बता सकते हैं कि उस कंपाउंड के अंदर कौन सा फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट है, क्योंकि फंक्शनल ग्रुप भी अपनी एक अलग पीक देते हैं, अपना एक अलग स्पेक्ट्रा देते हैं, और उस स्पेक्ट्रा को इंटरप्रिटेट करके हम आसानी से बता सकते हैं कि उसमें कौन सा फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट है। और साथ ही हम ये भी बता सकते हैं कि उस फंक्शनल ग्रुप में कोई क्रोमोफोर है कि नहीं। क्रोमोफोर एक्चुअली ये ऐसे ग्रुप होते हैं जो कलर इम्पार्ट करते हैं। अगर कंपाउंड कलरेशन दे रहा है, कलर दे रहा है, it means उसमें क्रोमोफोर प्रेजेंट है। क्लियर। थर्ड है एक्सटेंट ऑफ कॉन्जुगेशन। कॉन्जुगेशन को ऐसा समझ सकते हैं कि उसमें डबल बॉन्ड है या ट्रिपल बॉन्ड है, ऐसा कुछ। जैसा अभी हमने देखा था कि प्रोटीन के केस में ही देखा था, प्रोटीन में कुछ एरोमेटिक कंपाउंड्स होते हैं, कुछ डबल बॉन्ड्स भी होते हैं। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि जो डबल बॉन्ड्स होते हैं या सिंगल बॉन्ड्स होते हैं उसमें इलेक्ट्रॉन का ट्रांजिशन अलग अलग होता है। अगर सिंगल बॉन्ड है तो सिंगल बॉन्ड में इलेक्ट्रॉन का sigma to sigma star transition होता है, जबकि अगर डबल बॉन्ड है तो डबल बॉन्ड में pi to pi star transition होता है। तो वो इलेक्ट्रॉन के ट्रांजिशन के थ्रू हम आसानी से बता सकते हैं कि उसमें किस तरह का कॉन्जुगेशन प्रेजेंट है। Okay, fourth number, studying the chemical kinetics. The technique is helpful for studying the kinetics of a reaction. यानी इस कंपाउंड में कुछ रिएक्शन हो रही है, लाइट और कंपाउंड के बीच में क्या रिएक्शन हो रही है, रिएक्शन के बाद क्या उसमें इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशन हो रहे हैं, उसके थ्रू कैसे हो रहे हैं, उसके थ्रू हम बता सकते हैं कि उसमें जो रिएक्शन हो रही है वो रिएक्शन की स्पीड क्या है, उसकी काइनेटिक्स क्या है। The last one is molecular weight determination. UV visible spectroscopy या electronic spectroscopy के थ्रू हम किसी भी कंपाउंड का मॉलिक्यूलर वेट और उसका केमिकल स्ट्रक्चर भी आसानी से बता सकते हैं। Okay, thanks for watching.